तो हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं दिखा रहा हूँ थ्री phase generator की slip ring Kaise change करते हैं। तो ये पुरानी slip ring है जो मैंने उठा के रखी और ये नई slip ring है। इसमें क्या हो गया था, पुरानी वाली slip ring में गड्ढा हो गया था, अभी मैं दिखा रहा हूँ। और ये क्या हो रहा था, इसमें एक फेस करंट छोड़ जाता था, जिसकी वजह से ये बदलनी पड़ रही है। बाकी के तो मैंने सारे सामान चेक करके देख लिए, सब ठीक है। अच्छा, इसका एक ध्यान रखना होता है, ये जो मैंने तार खोल रखे हैं इसके, ये न्यूट्रल बना हुआ था, स्टार बना हुआ था, तो ये खोले हैं मैंने इसलिए, स्टार खोल के इसलिए चेक करे हैं कि आपस में फेस शॉर्ट तो नहीं है, बोल तो नहीं रहे। तो इसका slip ring का पहला सिरा जो होता है न्यूट्रल होता है, बाकी के तीन फेस होते हैं ये। अभी एक बार इसे चेक करके भी दिखाता हूँ कैसे चेक होती है ये। इसके अंदर चार ही रिंग हैं और चार ही बोल्ट हैं इसके, यानी आउटपुट लेने के लिए। ये मैंने सीरीज लैंप जला लिया। न्यूट्रल से एक बोलेगा, ये वाला न्यूट्रल से बोला है, बाकी इससे एक रिंग बोलना चाहिए, ये बोल गया, और एक ये बोल गया एक बोल्ट से, और लास्ट वाले बोल्ट से बोल गया। यानी चार ही बोल्ट हैं, चार ही इसके रिंग हैं। एक एक से एक एक बोलना चाहिए, एक से दो नहीं बोलने चाहिए, वरना ख़राब होगी slip ring. देख सकते हैं मैं बार बार चेक कर रहा हूँ, एक से एक ही बोल रहा है ये, तो ये slip ring ठीक है, और नहीं है तो ठीक ही है। बाकी चेक करना हमें ज़रूरी होता, हो सकता है नहीं में भी कोई ना कोई गड़बड़ हो, इसलिए चेक करके ही ठोकनी होगी, क्योंकि बिना चेक करे ठोक दी और कोई गड़बड़ हुई तो बहुत ज़्यादा परेशानी होगी फिर उखेड़ने में। तो ये जो मेरे हाथ में बोल्ट है ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल की पहचान करनी होगी हमें। इस पे मैं थोड़ा सा निशान लगा रहा हूँ, ये रिंग पे नहीं लगा रहा, इसकी slip ring की जो सफ़ेद मिट्टी होती है इस पे लगा रहा हूँ मैं। अच्छी क्वालिटी की slip ring है साक्षी की। अब शाफ्ट में ठोकने से पहले मैं थोड़ा सा मोबिल लगा लेता हूँ, इसलिए क्योंकि टाइट अगर ठुकती है तो slip ring फटने का ख़तरा होता है और कॉस्टली पड़ती है, इसलिए थोड़ा सा हिफाजत से ही ठोकेंगे, चाहे थोड़ी देर लग जाए, टाइम लग जाए, उसकी कोई टेंशन नहीं है, लेकिन एक बार का काम दो बार ना करना पड़े, इसलिए सारा कुछ देख कर ही ठोकेंगे। ये जो मैंने इसका न्यूट्रल में निशान लगाया था बोल्ट में, इसका क्या करेंगे, न्यूट्रल वाला जो ये बोल्ट है, ये हम, ये जो मैंने तार खोल रखे हैं स्टार के न्यूट्रल के, इसके सामने लगाएंगे बिल्कुल।
चलिए फटाफट अब हम ठोक लेते हैं इसे। वीडियो फास्ट में इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर ऐसे ही दिखाता तो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाती और बराबर बराबर से चोट मारते रहेंगे slip ring में, एक तरफ से नहीं मारेंगे वरना slip ring फटने का ख़तरा रहता, आमने सामने से चोट लगाते रहेंगे। और इसे पूरी ठोक लेंगे जहाँ तक पहले थी ये, देख देख के ठोकते रहेंगे। ये आ गई अपनी जगह। बाकी के जो तीन फेस हैं उनके बोल्ट हम टाइट कर देंगे। वो नहीं खोले थे मैंने, मैंने सिर्फ स्टार खोला था इसका, स्टार भी कह सकते हैं, न्यूट्रल भी कह सकते हैं। चलिए वापस से मैंने छील के साफ़ करके और दोबारा से लगा देता हूँ तारों को। साफ़ करना इसलिए ज़रूरी होता, कार्बन आ जाता है तो वो परेशान करता है, फिर करंट ड्रॉप करता है। ये अच्छे से छील के मैंने टाइट कर दिया और इसमें क्लिप भी लगेंगे अच्छे से टाइट करके। ये पीछे मैं इसलिए प्लस से पकड़ रहा हूँ, अगर मैंने ऐंठते हुए ज़्यादा ऐंठ दिए तो पता लगा अंदर से लीड टूट जाएगी तो काफ़ी मुश्किल हो सकती है, क्योंकि रोटर की वाइंडिंग थोड़ी करी है, खाली slip ring change कर रहे हैं इसलिए। ये स्लिप डाल ली और ये थिम्बल भी मैंने इससे लगा कर टाइट कर ली। अब मैं इस पर सोल्डरिंग कर दूंगा। सोल्डरिंग करके काफ़ी मजबूत हो जाएगा ये, लूज़ कनेक्शन का कोई भी अंदेशा नहीं रहेगा। अच्छे से सोल्डरिंग करेंगे। सोल्डर महंगा तो मिलता है लेकिन इसमें सोल्डरिंग करने में कोई कंजूसी नहीं करेंगे। ये दोनों से सोल्डर कर दिए मैंने, दोनों थिम्बल। अब इसमें मैं कॉटन लपेट दूंगा अच्छे से, क्योंकि काफ़ी हैवी अल्टरनेटर है ये, तो इसका खुलना बहुत मुश्किल होता। कहीं से कोई बॉडी शॉर्ट हो गया या दूसरा फेस शॉर्ट हो गया तो परेशानी पड़ेगी, इसलिए अभी से ही काफ़ी सावधानी के साथ काम करना होगा हमें। स्लिप डाली थी मैंने, उसके ऊपर कॉटन लपेटी थी, फिर उसके ऊपर धागे से ए, मैं बांध रहा हूँ ताकि कॉटन ना उधड़े। कॉटन के ऊपर से मैं वार्निश भी लगाऊंगा, उससे ये होगा कि कॉटन मजबूत हो जाएगी और आपस में शॉर्ट होने का ख़तरा भी कम हो जाएगा और उधड़ेगी भी नहीं। काफ़ी सारी फ़ायदे होते हैं उसके वार्निश के, सॉरी। ये दोनों बांध लिए। अब अच्छे से वार्निश कर दूंगा मैं इस पर।
पहले ये मैं सारे फेस जो है, तीनों फेस इन्हें टाइट कर रहा हूँ। और टाइट करते वक्त थोड़ा सा ये ध्यान रखना होगा, बोल्ट स्लिप ना हो और टूटे ना, वरना slip ring ख़राब हो जाती है हमारी। देखें जैसे मैं बुला के देखा मैंने, न्यूट्रल वाला ही बचा है। और ये ये जो वार्निश है ये मैं ओरिजिनल लगा रहा हूँ और बिल्कुल प्योर है, कोई मिलावट नहीं है इस वार्निश में, ताकि ये बहुत अच्छे से चिपक जाए। नीचे मैंने कपड़ा रख लिया इसलिए slip ring पर वार्निश जाएगा तो परेशान करेगी। अगर वार्निश टपकेगा भी तो कपड़े पर टपकेगा, slip ring तक न पहुंचेगा। ये हो गया। अब मैं सावधानी के साथ इसे टाइट कर देता हूँ और थोड़ा सा ऐसा मोड़ना होगा कि तार भी ना टूटे और इसके थिम्बल जो मैंने लगाए हैं ये भी ना टूटे, क्लिप। अब इसे अच्छे से टाइट कर देंगे, यानी टाइट थोड़ा ठीक से करना सावधानी के साथ, और इतना ढीला भी नहीं छोड़ना लूज़ कनेक्शन रह जाए। उससे क्या होगा, लूज़ कनेक्शन से स्पार्किंग होगी और वोल्टेज भी ड्रॉप करेगा, करंट ड्रॉप करेगा, दूसरे ख़राब भी हो जाएगा, आग लग जाती है लूज़ कनेक्शन से। ये हो गया। अब इसके ऊपर मैं कॉटन और लपेट देता हूँ अच्छे से, क्योंकि जब ये घूमता है तो काफ़ी चक्कर के उससे घूमता है, काफ़ी आरपीएम आते, पंद्रह सौ आरपीएम होते हैं इसके। तो घूमते वक्त लीडें छूट जाती हैं, छूट जाती हैं, तो इसलिए मैं कॉटन मार रहा हूँ। और कॉटन मारने में कोई कंजूसी नहीं करेंगे, अच्छे से कॉटन मारेंगे। और इसमें गांठ तीरी लगा देंगे हम ताकि खुले नहीं है। फिर इसके ऊपर से भी वार्निश लगा देता हूँ, रात भी हो गई है। वार्निश में भी कोई कंजूसी नहीं करनी है हमें, अच्छे से वार्निश लगाना है। बाकी रिंगों पे अगर थोड़ा बहुत वार्निश टपकेगा तो उसे हम बाद में छील देंगे। ये वार्निश मैंने कॉटन पे भी डाल दिया जो मैंने रूटर के ऊपर लपेटी है। अब क्या करेंगे, इसे फिट कर लेंगे, बेयरिंग ठोक लेंगे तो बेयरिंग ढीला आ रहा है। और दूसरे एक चीज़ और है, ढीले के साथ साथ इसकी बेयरिंग प्लेट भी लगानी चाहिए थी अंदर। चलिए बेयरिंग उखेड़ना तो है मुझे, उसके बाद मैं शाफ्ट पे डंक भी मारूंगा बेयरिंग टाइट करने के लिए।
पहले इसे अंदर लगा लेते हैं हम बॉडी में, और बॉडी में लगाते वक्त थोड़ा सा ये ध्यान रखेंगे कि ये जो हमारा रोटर है ये फील्डों से टच ना हो, वरना उसका कॉटन उधड़ जाएगी फील्डों की और फील्डें ख़राब हो जाएंगी। अब इसके अंदर चार पे बोल्ट लगे होते हैं, दो ऊपर दो नीचे, दोनों साइड से वो अच्छे से टाइट कर लेंगे। और बोल्ट टाइट करते वक्त ये ध्यान रखेंगे आमने सामने का क्रॉस में बोल्ट टाइट करेंगे, ऐसा नहीं होगा कि नीचे का टाइट कर रहे हैं तो दूसरा भी नीचे का ही कर देंगे। अगर नीचे का टाइट कर रहे हैं इस साइड में तो पल्ली साइड में ऊपर का टाइट करेंगे, उससे आसानी होती है कवर बैठने में और अच्छे से बैठ जाता है। टाइट करते रहेंगे और हल्की हल्की चोट लगाते रहेंगे, ये अपनी जगह बहुत अच्छे से बैठ जाएगा। चलो अच्छे से टाइट कर रहे हैं। ये कवर तो लगने वाला है हमारा। और बोल्ट टाइट करते वक्त ये भी ध्यान रखेंगे कि बोल्ट ना टूटे, उसी हिसाब से टाइट करेंगे। अगर बोल्ट टूट जाते हैं तो लकड़ी फंस जाती है काफ़ी बुरी, वेल्डिंग से निकलवाने पड़ते हैं। एक कवर हमारा टाइट हो गया पुलिस साइड का। अब इस साइड में कवर लगाएंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे, ये बेयरिंग उखेड़ लेंगे, क्योंकि ये ढीला भी है शाफ्ट में और बेयरिंग प्लेट भी लगनी है। तो चलिए पहले मैं बेयरिंग उखेड़ लाता हूँ फटाफट। देखिए आराम से आ गया बेयरिंग ये। अब भी गलत है क्योंकि दोबारा बेयरिंग उखेड़ना पड़ेगा ये, क्योंकि ये जो इसके कार्बन होल्डर हैं ये बेयरिंग प्लेट में शायद टच हो सकते हैं। तो जैसे देख रहे हैं मैं डंक मार रहा हूँ इस पर, हल्के हल्के डंक मारेंगे, ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारेंगे, वरना तो बहुत टाइट हो गई तो बेयरिंग नहीं चलेगा, बेयरिंग बार बार टूटेगा, इसलिए हल्के हल्के डंक लगाएंगे। अब क्या करेंगे, बेयरिंग मैंने इस कवर में ही ठोक लिया वो। अब कवर लगाने के बाद में आगे से बेयरिंग प्लेट लगा दूंगा, उससे आसानी से कवर आ जाएगा। ये लगा ली मैंने बेयरिंग प्लेट भी, और ये मैं आराम आराम से ठोक रहा हूँ इसे।
इस साइड के कवर पे चोट लगाते वक्त बहुत ज़्यादा ध्यान ये रखना होगा कि सीट पे ही हम ठोकेंगे और सपोर्ट पे ही हम ठोकेंगे। अगर हमने कहीं दूसरी जगह हथौड़ी मार दी तो फ़ौरन से कवर टूट जाएगा, क्योंकि देख चून का भी होता है और पीछे कोई सपोर्ट भी नहीं होगी तो फ़ौरन कवर टूट जाएगा। तो उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा हमें। अब आमने सामने के बोल्ट टाइट करते हुए हल्की हल्की चोट मार के इसे पूरा टाइट कर देंगे। ये कवर अपनी जगह आ गया अच्छे से। ठीक आ गया अपनी जगह कवर। और बोल्ट भी तकरीबन पूरे ही हमारे टाइट हो चुके हैं। सारे बोल्ट भी हमारे टाइट हो गए। घुमाकर हमने देख लिया, बिल्कुल फ्री घूम रहा है ये, कोई मसला नहीं है। अब इसके जो मैंने कार्बन निकाले थे, असल में अगर मैं इसके खोलने की वीडियो भी बनाता तो बहुत लंबी हो जाती। जैसे मैंने फिट करा है वैसे ही खुलता भी है और खोलना तो बहुत आसान होता, असल चीज़ फिट करना होता है। ये कार्बन होल्डर है, इनके अंदर ये कांटे होते हैं जिसे हमें कांटों की जो निशान दिखाई दे रहे हैं, जगह दिखाई दे रहे हैं, उसमें लगा देंगे तो ये कार्बन जो है हमारे टाइट हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा ढीला भी नहीं छोड़ना है कार्बन और बहुत ही ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है। ये हो गया। अब ये जो फेस बचे थे, हमारा नीला फेस था, ये मैं लगा रहा हूँ फेस पे, देख सकते हैं लास्ट रिंग में लगाया है, ये दूसरे रिंग में लगाया मैंने। दो फेस उधर कंप्लीट हो गए और तीसरा फेस ये लगा रहा हूँ और ये न्यूट्रल, लास्ट वाला जो ब्लैक कलर है ये न्यूट्रल है। बस यही तरीका होता बस।